रिवा कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी मनोज पुष्प ने आदेश जारी किया है कि 33 ये पंचायतों के आम निर्वाचन वर्स 2022 संपन्य कराने है तो प्रथम चरण का मतदान 25 जून को होगा उन्होंने कहा कि ग्रामेड शेतर में इस्थित सराब की समस्त दुकाने मतदान 25 जून को मतदान समाप्ति तक 48 घंटे पूर्विस से बंद रहेंगी तथा इसका क्रेव इक्रेव पूर्था प्रतिबंधित रहेगा उन्होंने आदेश जारी किया है कि जिन ग्राम पंचायतों में मतदान समपन्य होना है उन पंचायतों की सीमा से 5 किलो मीटर की परिधी में आने वाली समस्त सराब की दुकाने बंद रखी जाएं तथा इसका क्रेव इक्रेव पूर्था प्रतिबंधित रहेगा उन्होंने बताया कि प्रतम चरण 25 जून के दिन मतदान दिवस को हनुमना क्रमांकेक, हनुमना क्रमांक दो, मलैगवा, हाटा, मौगंज क्रमांकेक, मौगंज क्रमांक दो, खटखरी, विशरहटा, देवतलाब क्रमांकेक, देवतलाब क्रमांक दो, खैरा, सीतापूर, निर्याद परिवहन विनिर्मार संग्रहन एवं विक्र पूंता प्रतिबंधित रहेगा पच्छेत तारिक को होने वाले पंचायत चुनाओं को देखते हुए आज इतनी सेक्टरक्ट में समवाइल है उनके साथ छेत्र का ब्रह्मन किया जा रहा है और इसके साथ छेत्र में प्रिविन्य गाओं में भ्रमन करके महाँ पर आम जन्से संबाद करके महाँ पर यह पता करने का प्रयास भी किया जा रहा है किसी प्रकारी को यह समस्या तो नहीं है कोई प्रलोबन तो नहीं दे रहा और इस प्रकार छेत्र में विश्वास भाली की रूप में फ्लैग मार का लगवादा सेक्ला फोर्स का स्पेशल दस्ता भी हम लोगों रखा है साथ ही इसके अलावा और मुबाइल भी हम लोगों ने प्लान किये जो रातरी में आकस्मिक करेंगे जनता को संदेश देना चाते हैं हम लोग कि हम लोग स्वतंत्र और निश्पक चुनाओं कराने के लिए पूरी तरह तैयार है प्रशासन ने पूरे अच्छी तैयरिया किये हैं प्रशासन पूरे टीम के रूप में काम कर रहा है आप से पिक्षा है कि आप किसी भय मे सजोब करें हम लोग 25 तारीख को छुना होना है उस इलाके का भरमण कर रहे हैं तीन बजे के बाद प्रशार भी बंद हो गया है यह सुमश्चित च्छित क्या रहा है चुनाव हो जाए सभी से यह अपील है कि आप अपने मताधिकार का प्रयोग करें और शांती के साथ और इस पक्षता के साथ चुनाव कराए जाने को जिला प्रसासन कटिवद्ध है परियाप्त पुलिस फोर्स यहां डिप्लाई किया गया है और किसी भी तरह की कोई परिशा और पुलिस आफिसर्स इनकी मोबाइल पूरे इलाके में लगातार भ्रमन करती रहे हैं